Hi everyone, good morning, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो शनिवार के दिन का वीडियो है ये, सुबह का टाइम है, करीब सवा सात बजे का टाइम हो रहा है। तो बस मैं यहाँ पे खाना बना रही हूँ और लगभग आधा खाना बन चुका है, मतलब दाल रख दी है मैंने, दाल हो भी गया है, इसके बाद चावल रखूँगी। और इधर कढ़ाई में जो है सब्जी डाल दी है भिंडी की, और अभी जो है आटा लगा रही हूँ। तो थोड़ा सा मतलब दस पाँच मिनट लेट हो गया है, नहीं तो और पहले अभी बन गया होता, सब्जी तो बन गई होती। रोटी तो मैं बाद में ही बनाती हूँ, जब इनको मतलब जाना होता है, एकदम नहा ले नहाने जाते हैं तो मैं रोटी बनाना स्टार्ट करती हूँ। तो यहाँ पे आटा भी ख़त्म हो गया है, तो इसको जो है पूरा मैंने उसमें बास्केट में निकाल के और ड्रम निकाल दिया है धुलने के लिए। गेहूँ भी धो के जो है मैं दो दिन से वही सुखा रही थी, तो वो सूख गया है और उसको आज देना है पिसवाने के लिए। और बाकी के और भी धुले गए हैं गेहूँ। तो आजकल ना धूप बहुत तेज़ हो रही है, तो बस हो रहा है कि गेहूँ वगैरह धो के डाल दिए जाएंगे तो सूख जाएंगे। तो बस यहाँ पे आटा लगाया मैंने और तुरंत रोटियाँ बनाने लगी, क्योंकि टाइम हो गया था इनका, मतलब वही है, थोड़ा सा बताया मैंने ना कि थोड़ा सा लेट मैं चल रही थी खाना बनाने में। तो वही इनको जो है खाना दिया, टिफ़िन वगैरह दिया, और अभी जो रोटियां बची हैं उनको बना ले रही हूँ। और रोटी ये बनाने के बाद ना तुरंत पापा को भी खाना दे देती हूँ, मतलब ये जाते हैं उसके बाद पापा भी तुरंत नहा लेते हैं, उनको भी रहता है ना, उनको मतलब गर्म खाना ही चाहिए होता है। और खाना मेरा है कि सुबह बहुत जल्दी बन जाता है, तो अगर लेट खाना रहे ना तो खाना फिर ठंडा हो जाता है, तो वो टेस्ट नहीं रह जाता है। खैर मैं और तन्मय दोनों लोग तो हम लोग लेट ही खाते हैं, आ, बाकी पापा और ये दोनों लोग मतलब इनको तो जाना ही है, और पापा भी सुबह ही खा लेते हैं। तो बस खाना पीना होने के बाद उन दोनों लोगों का यहाँ पे गैस वगैरह मैं क्लीन कर रही हूँ। तो आज ना मेरा व्रत है प्रदोष का, तो नहाना धोना तो सुबह हो गया, एक बारी मैंने चाय वगैरह पी ली है। अब दोबारा जो है चाय दूध और जो भी फलाहार वगैरह बनाना रहेगा तो थोड़ा सा मतलब आ, अच्छे से धुलाई करनी होती है, गैस को अच्छे से साफ़ करना होता है। बाकी इधर जो है बहुत अच्छे से सफाई वगैरह नहीं हो पा रही है, तो आज मैंने सोचा कि थोड़ा साबुन से जो है अच्छे से साफ़ कर देती हूँ। तो वही विम जेल पानी लिया है, बहुत ज़्यादा सामान वगैरह डीपली क्लीन नहीं कर रही हूँ, बस यहाँ पे ये स्टोव, गैस स्टोव और प्लेटफॉर्म पूरा जो है जिधर खाना रखा हुआ है उधर नहीं साफ़ कर रही हूँ अभी, मतलब साबुन नहीं लगा रही हूँ, पानी से मैंने पोछा हुआ है। तो उसको ना मैं बाद में जैसे रात के टाइम उधर साइड में जैसे रात के टाइम ही अच्छे से सफाई करती हूँ, और दिन के टाइम मतलब खाना हटा बढ़ा के जो है पानी से पोंछ देती हूँ।
और जब डीप क्लीनिंग होती है कभी जैसे वीक में या पंद्रह दिन पे, तब तो पूरा हटा के अच्छे से सफाई हो जाती है। तो बस यहाँ पे जो है साबुन से अच्छे से साफ़ करने के बाद वही पानी ले लिया है एक उसमें बास्केट में। तो मुझे वही थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लग जाता है क्योंकि यहाँ पे ना पानी गिराने का वो नहीं है, मतलब ये प्लेटफॉर्म मेरा जो बना हुआ है ना तो पानी गिराती हूँ तो नीचे आ जाता है पानी, मतलब पूरा फर्नीचर वगैरह जो दरवाजे हैं सब भीग जाते हैं और पूरा किचन जो है पानी पानी हो जाता है। तो मुझे इस तरह से टॉवेल तीन चार बार पानी में धो धो के पोंछना होता है, तो इसी वजह से टाइम थोड़ा ज़्यादा लग जाता है। और अगर ऐसे रहता ना प्लेटफॉर्म, जैसे किसी किसी का मैंने देखा हुआ है कि ऐसा बना होता है ना कि पूरा पानी प्लेटफॉर्म से होते हुए सिंक में चला जाता है, तो वो सही रहता है। तो ऐसे धुलाई में ना ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, अच्छे से हो जाता है। मैंने बाद में इसको थोड़ा सा सोचा कि मतलब बनवा देती हूँ, लेकिन अभी जो है पूरा बन गया है ना तो फिर बनाने में दिक्कत होगी, लेकिन देखूँगी आगे कभी अगर हो पाएगा ना तो ज़रूर बनवाऊँगी। तो बस पूरा किचन क्लीन करने के बाद जो है मैंने यहाँ पे दूध रख दी है और इधर कढ़ाई रख के जो है मूंगफली भून ले रही हूँ। मूंगफली भी ख़त्म हो गया था। और अभी क्या हो रहा है ना, इस सीज़न में अभी बारिश वगैरह का जो सीज़न मतलब चल रहा है, इसमें ज़्यादा दिन मूंगफली मखाने ये सब ना भून के बहुत ज़्यादा दिन रखने लायक नहीं होते हैं, मतलब चार पाँच दिन छः दिन ज़्यादा से ज़्यादा, उससे ज़्यादा रख दो ना तो मतलब उसका टेस्ट ख़राब हो जाता है और थोड़ा सा सौगी भी हो जाते हैं, मतलब हम लोग क्या बोलते हैं, महरा जाते हैं। तो इसलिए जो है अब हर जिस दिन व्रत रहती हूँ उस दिन जो है इसको भूनती हूँ। तो बस उधर जो है कढ़ाई रखी हुई है, धीमा आँच कर दिया है जो है, तो भुन रहा है। दूध भी धीमी आँच पे ही रखती हूँ मैं। और तब तक आ गई हूँ इधर की घर की मतलब साफ़ सफाई करने। तो बस बेड वगैरह समेटा और यहाँ पे ये जो है हेडबोर्ड इसको भी साफ़ कर ले रही हूँ। तो एक ही दिन वही होता है ना, मेरा daily routine नहीं होता है कि मैं डेली की डेली चीज़ें सारी चीज़ें साफ़ करूँ, तो आज ये कल वो, ऐसे ही होता है। और आजकल मेरी तबीयत थोड़ी सी सही नहीं चल रही है, अभी भी तबीयत सही मेरी नहीं है, पता नहीं इस बार जो है ना बहुत लंबा टाइम जो है चला गया, नहीं तो इतना ज़्यादा मुझे मतलब एक दो दिन मैं दवा लेती हूँ और मेरी तबीयत ठीक हो जाती है, लेकिन इस बार तीन से चार दिन हो गए, चार पाँच दिन मतलब दवा ले रही हूँ, लेकिन वही है जब दवा ले रही हूँ तो एक दो घंटे आराम है, फिर उसके बाद ना दवा का असर जहाँ मतलब दो तीन घंटे बाद असर थोड़ा सा उसका कम हो रहा है तो फिर से मुझे दिक्कत होनी स्टार्ट हो जा रही है। तो काम थोड़ा सा ना जैसे ऐसे ही कर रही हूँ कि बहुत ज़्यादा मुझे मेहनत ना पड़े और काम भी हो जाए जो है आसानी से। तो वही धीरे धीरे साफ़ सफाई में ही सबसे ज़्यादा मेहनत ना घर की साफ़ सफाई में ही लगता है जो है। तो खाना वगैरह बनाने में उतनी मेहनत नहीं लगती है जितना कि साफ़ सफाई करने में। तो थोड़ा सा धीरे धीरे ही कर रही हूँ।
तो यहाँ पे आज ड्रम निकाला है तो झाड़ू लगाते समय सोचा था, सोचा ही था कि मतलब ड्रम निकालूँगी तो इसको पूरा जो है जब भी आटा ख़त्म होता है ना तो निकालती हूँ तो उसी टाइम पे ना सारा सामान हटा बढ़ा के जो भी इसमें रहता है इधर उधर सबको अच्छे से समेट भी देती हूँ किसमें से क्या सामान निकला हुआ है। तो इधर कोने में ना सब बाल्टी ही रखी हुई है, प्लास्टिक की कार्टून रखा हुआ है। तो एक कार्टून में बर्तन है जो यूज नहीं होते हैं, बहुत कम कभी कभार यूज होते हैं, वो रखे हैं मैंने। और इसमें जो है बॉटल हैं बड़े बड़े, तो वो भी बॉटल वगैरह का क्या होता है ना कभी कभार ज़रूरत पड़ जाती है तो इसी में मैंने रख दिया है। और एक बाल्टी में जो है चिप्स बनाया है जो घर का वो है। ये स्टील वाली बाल्टी तो खाली रहती है, लेकिन इसमें अभी जैसे वो रख देती हूँ जो तेल आता है ना ख़रीद के पैकेट वाला, तो सरसों का तेल और रिफाइंड वाला दोनों पैकेट सारे इसी में रख देती हूँ कि अगर थोड़ा बहुत लीक भी होगा ना तो इसी में रहेगा और सारे सामान के साथ उसको नहीं रखती हूँ। तो बस यहाँ पे सारा मैंने अच्छे से रख दिया है, बाल्टी वगैरह जो भी इसमें सामान थे अच्छे से झाड़ू भी लगा दिया है। अभी जो है अंदर के दरवाजे ना कॉलिन से साफ़ कर रही हूँ, बहुत ज़्यादा गंदे लग रहे थे। बाहर का तो साफ़ होता रहता है, हफ्ते में दो बार ही हो ही जाता है। और पानी से ऐसे भी कभी-कभी जैसे शाम को हुआ या सुबह हुआ कपड़ा मार देती हूँ, लेकिन अंदर का जो है रह जाता है, अंदर का नहीं साफ़ होता है। और वाइट कलर का है ना बहुत ज़्यादा ऐसे तो नहीं दिख रहा है, लेकिन मुझे बहुत ज़्यादा मतलब गंदा लग रहा था, तो बस था कि नहीं इसको साफ़ कर देती हूँ अभी, नहीं तो फिर ये दाग ना ज़िद्दी हो जाते हैं ना तो फिर जल्दी साफ़ नहीं होते हैं। तो बस अंदर का ही कर रही हूँ, बाहर का भी नहीं करूँगी। आ, अगले दिन मतलब कभी भी किसी भी दिन जो है बाहर का वही वो तो रूटीन में रहता है ना, किचन क्लीन किया तो उसको हफ्ते में तीन दिन चार दिन करना ही रहता है। तो बस वही सब पोंछने के बाद मैंने झाड़ू लगाया, फटाफट से पोछा लगा लिया और मूंगफली तब तक भुन गई थी। भुनने के बाद जो है मैंने चाय बनाई और अभी अपने लिए ये मूंगफली और चाय ले ली है। कपड़े भी जो दो चार थे वो मैंने जो है धुल दिए थे, मतलब मशीन में ही डाले हुए थे, फिर सूखने के लिए डाल दिए हैं। तो सारा काम थोड़ा व्रत के दिन थोड़ा सा जल्दी जल्दी करके ना सारा काम निपटा देती हूँ कि थकान ना हो, सबसे बड़ी चीज़ ये होती है। और एक तो तबीयत भी नहीं ठीक है तो थकान भी हो जाएगी ना तो दिक्कत होगी। और इस टाइम पे मैं जैसे व्रत हूँ ना तो डांट भी सुनने को मिल जाती है। इनका रहता है कि जब तबीयत नहीं ठीक है तो व्रत क्यों रह रही हो, लेकिन ये मेरा रूटीन वाला व्रत है ना, तो मतलब महीने में दो दिन रहना होता है, तो इसको हम मतलब छोड़ नहीं सकते। और अभी मैंने सावन में ही स्टार्ट किया है।
और इसके बाद जो है ना व्रत और भी आने वाले हैं तो इसी वजह से थोड़ा सा मतलब इनको रहता है ना कि इतना ज़्यादा व्रत रहने से भी दिक्कत हो जाती है। तो इस वाले में तो उतनी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती है, लेकिन जो निर्जल व्रत होता है ना उसमें थोड़ा सा मुझे प्रॉब्लम हो जाती है। व्रत वाले दिन तो नहीं रहता है, लेकिन उसके बाद एक दो दिन ना थोड़ी सी दिक्कत होती है। और हम औरतों का क्या है ना कि काम हम छोड़ नहीं सकते, मतलब है ना कि हम अगर काम छोड़ देंगे, और ये घर में सबको पता होता है, कोई मतलब उस चीज़ को कहे या ना कहे, लेकिन सबको ये रहता है कि अगर हम काम छोड़ देंगे तो सब कुछ जो है रुक जाएगा। मतलब यदि हम औरतों की तबीयत ख़राब हो गई ना ज़्यादा तो घर का पूरा रूटीन जो है गड़बड़ हो जाता है, सब कुछ अस्त व्यस्त हो जाता है। तो इसी वजह से सभी लोग यही चाहते हैं कि मतलब हम ठीक रहें जो है। तो बस वही चाय वगैरह पीने के बाद थोड़ा सा मतलब अच्छा फील हुआ। तो यहाँ पे तुरंत ना मैं कपड़े प्रेस करने बैठ गई और टीवी भी चला ही दिया है मैंने, मूवी आ रही है ये मर्दानी टू, तो मुझे अच्छी लगती है। तो वही देखने में मैं काफ़ी लीन हो गई थी जो है, इस चक्कर में ना कपड़े मैं धीरे धीरे देखिए प्रेस कर रही हूँ। मतलब प्रेस हाथ चल रहा था लेकिन वो स्पीड नहीं थी, आ, थोड़ी सी स्लो हो गई, लेकिन ठीक था। कपड़े वगैरह प्रेस करते समय ना कहीं और ध्यान, जैसे कहीं टीवी वगैरह चलता रहता है ना तो सही रहता है, हो जाते हैं, नहीं तो ऐसे मूड नहीं करता है प्रेस करने का। और इस टाइम पे जैसे अभी मन नहीं करता है, सुबह से पूरा काम करने के बाद ना दोपहर में मन नहीं करता है, लेकिन मैं फ्री हो गई हूँ जल्दी और टीवी भी चलाई है तो आज ये मूवी तो मैं पूरा देखूँगी ही। तो मैंने सोचा ये सब काम भी निपटा ही लेती हूँ, शाम के टाइम फिर नहीं हो पाता है, ये लोग आ जाते हैं ना तो फिर मतलब दिक्कत होती है। तो तन्मय के ही ज़्यादा कपड़े थे, इनके सिर्फ दो शर्ट थे, तो एक दिन तन्मय का हो जाता है, एक दिन इनका हो जाता है, इसी तरह करती हूँ। कपड़े इस समय बहुत ज़्यादा हो रखे हैं, गर्मियों में ना कपड़े हो ही जाते हैं बहुत ज़्यादा प्रेस करने के लिए। तो बस उसके बाद जो है वही पूरा मूवी वगैरह देखने के बाद थोड़ा बहुत रेस्ट किया, चाय वगैरह बनाई शाम वाली जो है। और अभी धूप देखिए ख़त्म हो गया है, तो ये गेहूँ धुल के डाला गया था और जो इससे पहले वाला है वो तो भर के मतलब चला गया, दोपहर में तन्मय गया है दे आया है, और ये अगला जो धुला गया है। तो अभी ना लगातार इधर दो तीन दिन जो है ये गेहूँ वाला काम होगा। धूप अच्छी निकल रही है ना तो और थोड़ा सा मतलब वही कीड़े वगैरह लगे हैं तो सही रहेगा जो है इस टाइम पे, नहीं तो फिर क्या होगा ना ज़्यादा ठंड भी आ जाती है ना तो भी मतलब दिक्कत होती है। और पूरा जितना भी धुला हुआ गेहूँ था सब ख़त्म हो गया है, तो इकट्ठे धो दिया जाता है ना तो बीच बीच में बस जो है थोड़ा बहुत साफ़ करके पिसवाना रहता है। तो चीनी भी यहाँ पे मैंने डाली हुई थी धूप में, इसमें भी ना चींटियाँ काली वाली ये ले आए थे ना उसमें लगी हुई थी, तो मैंने धूप में डाल दिया तो थोड़ी बहुत निकल गई थी, थोड़ी बहुत उसमें थी तो मैंने निकाल के साफ़ करके इसको भर दिया है। और कुछ सामान आए हैं ड्राई फ्रूट्स वगैरह तो इनको भी रख दे रही हूँ ऐसे ही, अभी भर नहीं रही हूँ।
इसका काम जो है अभी कुछ बनाना है इसका, तो ये सब अभी एक दो दिन बाद होगा। तो बस आ, अभी जो है इसके बाद फिर अभी जो है रात का खाना वगैरह बनेगा। तो वीडियो का एंड भी यहीं पे कर रही हूँ। ब्लॉग अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thanks for watching.